दोस्तों आप सभी का स्वागत है current affairs funda के यूट्यूब चैनल पर। आपको बताना चाहूँगा LIC AAO का जो हैंडआउट है वो जारी कर दिया गया है। हर एक एग्जामिनेशन से पहले जो कंसर्न डिपार्टमेंट होता है वो एक हैंडआउट जारी करता है, जिसमें वो आपको बताता है कि क्या-क्या जरूरी चीजें हैं उस एग्जाम के बारे में, जैसे कि एग्जाम का पैटर्न, एग्जाम के क्वेश्चंस के जो लेवल हैं वो कैसे होंगे और क्या-क्या आपको चीजें फॉलो करनी है, वो सारी चीजें इस पूरे हैंडआउट में होती हैं। तो इस पूरे हैंडआउट को एक बार हम लोग यहाँ पर रीड कर लेते हैं। अब जैसे सबसे पहले पॉइंट में इन्होंने बताया कि जो आपका ऑनलाइन एग्जामिनेशन है इसमें मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चंस होंगे, जिसमें तीन सेक्शंस हैं आपके, रीजनिंग, क्वांट और इंग्लिश। ठीक है, पैंतीस पैंतीस क्वेश्चंस हैं आपके और यहाँ पर निगेटिव मार्किंग कोई भी नहीं है। तो ये चीज आप समझ लें कि चाहे आप दस क्वेश्चन अगर पूछे गए हैं तो आप दस के दस बनाएं, चाहे आपको दो क्वेश्चन अगर नहीं आते हैं तो आप आठ भी बना सकते हैं, कोई भी फर्क इससे नहीं पड़ने वाला है। जो मार्क्स आपको सही क्वेश्चन करोगे केवल उनके ही मार्क्स मिलेंगे और जो गलत क्वेश्चन करोगे उसका कोई नंबर ना कटेगा ना आपको नंबर मिलेगा। ठीक है, बट हाँ, एडवांटेज कहां पर मिलता है वो चीज मैं आपको बता दूंगा एक एग्जांपल के थ्रू। जैसे किसी पर्सन ने दस क्वेश्चन अटेम्प्ट किए और जो दूसरा बंदा है उसने केवल सात क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, तो जिसने दस बनाए हैं उसमें से उसके तीन गलत हैं और केवल सेवन क्वेश्चन उसके ठीक निकले हैं, और जो सात बनाकर आ रहा है इसके सात के सातों ठीक है। तो यहाँ पर देखो, जिसने दस बनाए उसको भी सेवन मार्क्स मिलेंगे, जिसने सेवन बनाए उसको भी सेवन मार्क्स मिलेंगे। लेकिन हाँ, अगर क्लैश होगा स्टूडेंट्स के सिलेक्शन के केस में तो ऑब्वियसली इसकी एक्यूरेसी जो है वो हंड्रेड परसेंट है। ठीक है, तो ऐसे स्टूडेंट्स को प्रेफरेंस गाइस मिलती है। ठीक है, तो ये चीज का आपको ध्यान रखना है। बट एक चीज और बता दूं, जैसे कि रीजनिंग में जैसे पैंतीस क्वेश्चन है, ठीक है, तो आपने ठीक ठाक बना लिया कि मुझे यार बीस बाईस मेरे बन गए, ठीक है, तेरह क्वेश्चन बच रहे हैं, इनको छोड़कर मत आना। आप कोशिश करना कि दो ऑप्शंस हैं तो नियर बाई कौन सा वाला ऑप्शंस यहाँ पर ज्यादा फिट बैठ सकता है। ठीक है, तो आप गैस पार्शियल मार सकते हो। ठीक है, लेकिन हाँ, अगर आपको चारों अननोन है तो मैं कहूंगा कि आप दो तीन चार क्वेश्चंस पे अगर आप सारे अननोन ऑप्शंस को बिल्कुल आ, करके आओगे कि यार मैं यहाँ पर जरूर अटेम्प्ट करूंगा, यहाँ पर हो सकता है मुझे नंबर मिल जाए, तो गाइस वहां पर प्रोबेबिलिटी यही होती है कि आपने छः सात क्वेश्चन बना लिए और शायद आपका एक दो ठीक हो जाए, ऐसी उम्मीद यहाँ पर हो सकती है। ठीक है, तो आप ध्यान रखना कि अगर अठारह बीस क्वेश्चंस बन रहे हैं ठीक ठाक से और बाकी क्वेश्चंस बच जा रहे हैं तो आप वहां पर गैस जरूर लगा लेना, मैं आपको रिकमेंड करूंगा। लेकिन हाँ, थोड़ा सा सेंसिबल गैस मारना, ये ना हो कि बिल्कुल अंदाजे से तुक्का मार दिया, क्योंकि निगेटिव मार्किंग जब है नहीं तो क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने में फायदा है। अगर आपको एक नंबर भी ज्यादा मिल गया तो मजा आ जाएगा। ठीक है, अब यहीं पर समझ लो कि इस बंदे ने दस क्वेश्चन थे, ठीक है, तो इसके सात, इसको सात अच्छे से आते थे, तीन नहीं आते थे। ठीक है, तो इसने तीनों अटेम्प्ट किए, उसमें से एक इसका और ठीक निकल गया। तो देखो दस में से अब इसको नंबर मिल गए आठ नंबर, क्योंकि सात तो इसको आते थे और जो बचे हुए तीन क्वेश्चन थे उसमें इसने तुक्के मारे तो एक क्वेश्चन इसका ठीक हो गया, तो अब इसका स्कोर आठ हो गया। अब जिसको सात ही केवल आते थे वो सात बनाकर आया, तीन उसने छोड़ दिए, तो ऑब्वियसली यहाँ पर गाइस इसको बेनिफिट मिल रहा है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर समझ सकते हैं। ओके, अब रीजनिंग है, क्वांट है और आपका इंग्लिश है, ये तीन सेक्शंस हैं जिसमें पहले से ही यहाँ पर अपनी प्री डिफाइंड कट ऑफ है। आप देख लो कि जो रीजनिंग में कट ऑफ है वो अदर्स के लिए है 18 और S C S T P W B D इनके लिए 16 है। क्वांट में 16 यहाँ पर है, अदर्स के लिए 18 है और इंग्लिश में यहाँ पर 9 है, यहाँ पर 10 है, ठीक है। तो ये तो कट ऑफ का इनका फॉर्मेट है। बाकी गाइस प्री और मेंस एग्जामिनेशंस के लिए सारे के सारे रीजनिंग के टॉपिक बिल्कुल बेसिक से लेकर एडवांस तक प्लस ऑल मेंस पजल आपको केवल 299 में मिल जाएंगे। तो ये जो कोर्स है ये आपका हर एक जगह पर काम आएगा, जब आपका मेंस होगा वहां पर भी ये यूजफुल रहेगा। और जितने भी बैंकिंग एग्जाम्स हैं उन सभी में काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने यहाँ पर डिस्कस कर रखे हैं। तो जो कंटेंट है वो बिल्कुल चैप्टर वाइज यहाँ पर बनाया हुआ है, तो आप इसको यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे आप देखें कि कोडिंग डिकोडिंग है, इनइक्वालिटी है, सेलोगिज्म है, ब्लड रिलेशन है, डायरेक्शन सेंस है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख पाएंगे कि हमने मिनी मॉक भी आपके लिए प्रोवाइड करा है। प्रीलिम्स बेस्ड ये 10 बिल्कुल कोर पजल्स हैं, 45 मेंस की पजल यहाँ पर डाल रखी हैं, प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व कर रखे हैं, फुल लेंथ मॉक है, तो आप इसमें एनरोल कर सकते हैं। प्राइस केवल 299 है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस कोर्स में इनरोल्ड हो पाएँ और इसको अफोर्ड कर पाएँ। हमने इसीलिए ये वाला प्राइस रखा है। तो आप current affairs funda ऐप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ऐप को डाउनलोड करोगे और वहां पर आप जब स्टोर में जाओगे तो आपको ये रीजनिंग वाला कोर्स मिल जाएगा। तो इसमें प्लीज़ इस एक बार इनरोल कर लेना। और यहाँ पर क्वालिटी सारे हमने दे रखी है, मतलब मैक्सिमम बिल्कुल हर एक आसान तरीके से आपको सारे क्वेश्चन जो है वो कराए गए हैं, ठीक है। तो आप इससे काफ़ी बेनिफिट ले सकते हैं। बाकी कुछ और चीजें यहाँ पर हम लोग मेंशन कर लेते हैं, ठीक है। देखो इंग्लिश में क्या है मेंशन उन्होंने कर रखा है ना कि ये केवल क्वालिफाइंग नेचर है, इसका आ, कोई भी आगे जो फर्दर रैंकिंग के लिए काउंट करना कोई भी इसका नेसेसरी नहीं है। मतलब जो मार्क्स आप इसमें लेकर आओगे, अगर आप देखो केवल आपने 9 या 10 मार्क्स लिया, केवल आपने क्वालिफाई कर लिया, तब भी आपका काम यहाँ पर हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात यहाँ पर नहीं है, ठीक है। तो क्योंकि 100 में से ये लिखा है ना, आप देख लो नंबर ऑफ क्वेश्चन 100 है, मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पर 70 है। क्यों? क्योंकि रीजनिंग और क्वांट इन्हीं दो के नंबर आपके जोड़े जाएंगे फर्दर मेंस की मेरिट बनाने के लिए, ठीक है। ये यहाँ पर इन्होंने मेंशन कर रखा है। बाकी ये बताया कि number of the questions answered correctly by a candidate in each objective test is considered for arriving at the score, ठीक है। फिर यहाँ पर मेंशन कर रखा है कि the score so obtained by a candidate are made equivalent to take care of the minor difference in difficulty level if any in each of the objective test held in different sessions to arrive at the equated score, ठीक है। तो जो चीज मैंने अभी आपको पहले वाली बताई ना कि क्वेश्चंस को जो आप अटेम्प्ट करो, अब देखो दो पर्सन है, सपोज कर लो कि किसी ने टफ टफेस्ट क्वेश्चन वहां पर अटेम्प्ट करके 10 नंबर लेकर आया, कोई है इजी इजी क्वेश्चन 10 नंबर लेकर आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर भी जो इनका इक्वेटेड स्कोर है ना उसके हिसाब से लोगों को आगे फर्दर जो है देखा जाएगा। तभी इन्होंने यहाँ पर ये वाली लाइन भी मेंशन कर रखी है, the score so obtained by a candidate are made equivalent to take care of the minor difference in difficulty level, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने मेंशन कर रखा है, ओके।
और ये भी मेंशन किया है कि score obtained by candidate on any test are equated to the base form by considering the distribution of scores of all the forms, ठीक है। तो ये इस हिसाब से इसको इक्वेटेड करने वाले हैं। और रीजनिंग में एक सैंपल उन्होंने दे रखा है कि जैसे ये लेटर अरेंजमेंट समथिंग कुछ है तो ये है आपका। फिर यहाँ पर जो क्वेश्चन है ये आपको दिख रहा है ना, ये इस फॉर्मेट में क्वेश्चन हो सकते हैं। तो देखो सिलेबस वही सब कुछ है, कोडिंग डिकोडिंग, आपका पजल्स, आपके alpha numeric series, blood relation, direction sense, तो यही सब रहता है। बट यहाँ पर इन्होंने एक बार अपना कुछ आठ दस क्वेश्चन का सैंपल दे रखा है। ये रीजनिंग का दिया है, ये यहाँ पर क्वांट का दे रखा है, ठीक है, ये यहाँ पर इन्होंने इंग्लिश का दे रखा है, तो आप इसको देख सकते हैं। फिर ये बता रखा है कि details of online examination pattern क्या है, कैसे कैसे आपको, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप एक बार ध्यान से देख लो, ठीक है। इसमें है कि जैसे जब क्वेश्चन, जैसे ये आपकी स्क्रीन है, ठीक है, तो इस साइड में आपका क्वेश्चन आ रहा है और यहाँ पर सारे क्वेश्चंस के वो होंगे बॉक्सेस वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स और सेवन एट और नाइन, ऐसे करके सारे क्वेश्चंस होंगे। जैसे थर्टी फाइव क्वेश्चन है, थर्टी फाइव इस फॉर्मेट में होंगे। तो अगर जब आप किसी क्वेश्चन पर अभी तक विजिट नहीं होगा ना तो वो व्हाइट कलर से आपको दिखेगा। और आपने जैसे पहला क्वेश्चन देखा, फिर आपने यहाँ पर नेक्स्ट का क्लिक कर दिया, तो अब आप दूसरे क्वेश्चंस पर आ गए। जब आप यहाँ पर आ गए तो ये वाला जो पहला वाला क्वेश्चन है ये इस तरीके का हो जाएगा, मतलब you have not answer the question, लेकिन आपने विजिट किया था, आंसर नहीं किया है। अब अगर आप उसको आंसर करके नेक्स्ट पर जाओगे तो वो ग्रीन हो जाएगा, ठीक है। ग्रीन रेड में इतना डिफरेंस है कि आपने क्वेश्चंस को विजिट किया, ग्रीन है तो आंसर कर दिया, रेड है तो आंसर नहीं किया, बट क्वेश्चन आपने देख लिया। एक चार नंबर क्या है कि आपने आंसर तो नहीं किया है लेकिन आपने उसको मार्क कर दिया कि मैं आगे इसको रिव्यू करूंगा, ठीक है। तो वहां पर ऑप्शन आता है मार्क्ड फॉर रिव्यू। तो बहुत सारे लोग जब क्वेश्चन देखते हैं तो उनको लगता है यार बाद में बनाएंगे इस क्वेश्चन को, इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है लेकिन मैं बना लूंगा। तो वो लोग क्या करते हैं, इसको मार्क्ड रिव्यू कर देते हैं, तो ये ब्लू कलर से आता है। देखो इन दोनों में डिफरेंस बता दूंगा। अब जो ब्लू कलर से लिखा रहा है इसमें नीचे ये है ग्रीन कलर से, तो इसका मतलब क्या है कि आपने आंसर यहां पर कर दिया है और फिर भी आपने मार्क्ड फॉर रिव्यू कर रखा है। ये क्यों लोग करते हैं, देखो लास्ट में क्या होता है कि कई बार हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो हमें लगता है यार हो सकता है शायद इसका आंसर ये वाला ना हो, लेकिन फिर भी हम वहां पर मार्क कर देते हैं कि हमने आंसर तो मार्क कर दिया है, तो हम इसको रिव्यू के लिए डाल देते हैं, लास्ट में हम इन क्वेश्चंस को रिव्यू कर लेंगे, ठीक है। तो जो ग्रीन डॉट लगा हुआ है ब्लू के ऊपर, इसका मतलब है कि मार्क्ड फॉर रिव्यू और आपने आंसर कर दिया है। तो ये क्वेश्चन आपका जब वो लोग चेक करेंगे ना तो यहाँ पर इस चीज को ये कंसीडर करेंगे, ठीक है। अगर आप बाद में रिव्यू नहीं भी करते हो तब भी ये वाली चीज आपकी जो है चेक होगी, ठीक है। लेकिन अगर आपने केवल क्वेश्चन में आंसर भी नहीं किया, आपने मार्क फॉर रिव्यू कर दिया, इसका मतलब आप बाद में देखोगे फिर आप इसको आंसर करोगे। तो अगर जो ब्लू वाले क्वेश्चंस होते हैं ना मार्क फॉर रिव्यू, इनकी कोई वैल्यू नहीं होती है, ये नंबर आपको देंगे भी नहीं, लेंगे भी नहीं, ठीक है। मतलब इसका कोई इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला है। सिंपल क्वेश्चन आपने देखा था, फिर आपने कहा यार मैं भी आंसर नहीं कर रहा हूँ, बाद में करूंगा, मार्क फॉर रिव्यू कर दिया। लेकिन अगर आपने आंसर भी कर दिया और मार्क फॉर रिव्यू कर दिया तो वो आपका कंसीडर हो जाएगा जब पेपर इवेल्युएट होता है तब, ठीक है। तो ये चीज़ है यहाँ पर, ठीक है। तो आई होप ये वाली चीज़ डाउट यहाँ पर क्लियर हो गया होगा। थोड़ा सा और ऊपर बढ़ते हैं। यहाँ पर यही कहा गया है कि सेव नेक्स्ट करोगे तो आप अगले को नेक्स्ट क्वेश्चन पर पहुंच जाओगे, मार्क फॉर रिव्यू जो मैंने चीज़ आपको बताई वही चीज़ यहाँ पर थ्योरी फॉर्मेट में लिखी गई, ठीक है। फिर लिखा है please note candidate will not be allowed to finally submit unless they have exhausted the actual test time, ठीक है। कोई भी कैंडिडेट जो है ना, जब तक उसका टेस्ट पेपर सबमिट नहीं हो जाता ना, तब तक वो बाहर नहीं जा सकता, ठीक है। तो मतलब सीधी सी बात है, जब आपका टाइम ओवर होगा, जैसे कि 20 मिनट का टेस्ट है तो 20 मिनट जब तक टाइम ओवर नहीं होगा, चाहे पेपर आप बना चुके हो, आप बाहर नहीं जा पाओगे। ये चीज़ यहाँ पर मेंशन इन्होंने कर रखी है, ठीक है। कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि आप टाइम से पहले पहुंच जाना वहां पर, कॉल लेटर आप अपने साथ लेकर आइएगा। और ये भी कहा है कि वहां पर जो LIC के रिप्रेजेंटेटिव होंगे उनके इंस्ट्रक्शंस को आपको फॉलो करना है। अगर आप ऐसा कोई रूल्स वायलेट करोगे तो वो आपको डिस्क्वालीफाइड कर देंगे, बिल्कुल ठीक बात है। कोई कैलकुलेटर, कोई अलग तरीके की आपकी जो स्मार्ट वॉच है something, no use of calculator separate और विद वॉच, ये आपको नहीं लेकर जाना है। बुक्स, नोटबुक, रिटर्न नोटबुक्स, ये सब चीज़ें साथ में नहीं रखनी है। लिखा है प्लीज़ ब्रिंग, क्या क्या लेकर आपको आना है वो आप यहाँ पर ध्यान से समझ लो। मेंशन कर रखा है कि valid photo identity proof in original and photocopy, ठीक है। तो जो आपकी आईडी प्रूफ हो उसका आपको फोटोकॉपी रखना है प्लस ओरिजिनल रखना है, अपने साथ में लेकर आना है, ठीक है। फिर लिखा है please please hand over this call letter along with photocopy of photo identity proof duly stamp duly staple together to the invigilator, ठीक है। ये आपको इन्विजिलेटर को देना है। Currently valid photo identity proof में भी पैन कार्ड आपका वैलिड फोटो में होगा, पासपोर्ट होगा, जो डीएल है, वोटर आईडी है आपका, पासबुक है, ठीक है, पासबुक विद फोटोग्राफ होनी चाहिए, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखना। और photo identity proof issued by a gazetted officer, ठीक है, on official letter along with photograph, ठीक है। Valid recent identity card issued by a recognise college, university, Aadhaar card, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपकी होनी चाहिए। Please note that ration card and learners DL जो है ना, ये आपका एक्सेप्ट नहीं होगा जब आप पेपर देने जा रहे हो आईडी के तौर पर, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर क्लियर हो गई। और थोड़ा सा और आगे देखोगे तो मुझे सच यहाँ पर कोई और इम्पोर्टेंट तो नहीं लग रहा है, ठीक है। लिखा है कि किसी तरीके की आपको कोई हरकत नहीं करनी है, मतलब आप सस्पेक्टेड हो गए तो फिर वही वो, मतलब आपको कैंसिल कर देंगे, ठीक है। मतलब सीधी सी बात है कि किसी भी तरीके से आप कोई ऐसी चीटिंग मटेरियल समथिंग कुछ ना ले जाओ, कोई वॉयलेट रूल्स वगैरह ना करो, ठीक है। इंस्ट्रक्शंस में क्या है, candidate is required to report at the exam venue strictly as per the time slot, जो आपका टाइम स्लॉट उस पर लिखा है उससे भी आधे घंटे पहले आप वहाँ पर पहुँच जाओ, ठीक है।
Mapping of candidate roll number and the lab number will not be displayed outside the exam venue, but the same will be intimated to the candidate individually at the time of entry of the candidate to the exam venue, ठीक है। तो पहले से कुछ यहाँ पर बाहर नहीं लगा होगा, लैब नंबर कहाँ पर है, क्या रोल नंबर है, आप जब एंटर एंट्री करोगे तभी आपके एडमिट कार्ड देखने के बाद वो आपको बता देंगे, ठीक है, कि आपको किधर जाना है। फिर यहाँ पर क्या है कि भाई कुछ चीज़ें आपको ले जाना है, क्योंकि कोविड की नॉर्म्स और एक एग्जाम में होती हैं, तो अपने साथ मास्क ले जाओ, हैंड सैनिटाइजर ले जाओ, एक पेन ले जाओ और एक स्टाम्प पैड ले जाना है ब्लू या ब्लैक का, ठीक है। और एग्जाम रिलेटेड डॉक्यूमेंट जो मैंने बताया, call letter, photocopy of ID card और आपके फ़ोटोज़ होनी चाहिए, ठीक है, और ओरिजिनल आईडी कार्ड होनी चाहिए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको लेकर जाना है। फिर यहाँ पर मेंशन करा है कि candidate should not share any of their personal belongings material with anyone. किसी के साथ आपको ज़्यादा शेयरिंग नहीं करना है कि आप पेन दे रहे हो उसको, ये ले रहे हो, वो ले रहे हो, ये सब नहीं करना है। अपनी पूरी तैयारी करके आप जाएँ। Candidate should maintain safe social distance रखनी है। Candidate should stand in the row as per the instructions provided at the venue. If candidate is availing service of a scribe then scribe also should bring their own mask, ठीक है। ये सब यहाँ पर मेंशन कर रखा है। गुड लक यहाँ पर बोल दिया गया। मेरी तरफ से भी आप सभी को गुड लक। और जैसा कि मैंने आप सभी को बताया कि ये रीजनिंग वगैरह जो भी हमारे कोर्सेज हैं आप इनमें इनरोल कर सकते हो, और हमारा जो Current Affairs है वो भी आपको प्रॉपर यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। तो कंप्लीट जो मटेरियल है वो आप यहाँ पर इनरोल कर सकते हैं, उसको देख सकते हैं। ऐप को डाउनलोड कर लें, इसमें Current Affairs है हमारा और रीजनिंग है आपके लिए, हमारा डीआई का भी है, सब कुछ सारे कोर्सेज जो है वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, तो आप इसको देखें। और अभी मैंने LIC AO और ADO के लिए इंश्योरेंस का कंप्लीट जो वीडियो Package है वो मैंने यहाँ पर लॉन्च किया है। तीस प्लस आपको वीडियोस यहाँ पर देखने को मिलेंगे जो कोर कंसेप्ट्स होंगे और प्लस जो अलग अलग तरीके की इंश्योरेंस की स्कीम्स हैं, गवर्नमेंट स्कीम्स हैं, इसको हमने यहाँ पर डिस्कस कर रखा है। तो काफ़ी डिटेल में है ये सेशन, तो आप इसमें इनरोल कर सकते हैं। ऐप में सारी चीज़ें ये मिल जाएंगी। Thank you so much guys, have a good day all of you. Once again we will meet in the next video.